Hello everyone, welcome to all on matrix classes. बेटा आज जो अपन टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका ऑपरेटर्स। ध्यान रखना, ई ऑपरेटर कहते हैं इसको। ई मतलब ई ऑफ एफ एक्स सब जब निकालते हैं तो ये ऑपरेटर अपने तरफ से शिफ्टिंग प्रॉपर्टी को यूज़ करता है। एफ ऑफ कितना हो जाता है, एक्स प्लस का एच। ई स्क्वायर कर दो तो F of x plus two H हो जाता है, मतलब उतना जुड़ जाता है जितना पावर में होता है। तो इसका जनरल बना दिया, ई ऑफ अल्फा एक्स क्या हो जाता है, F of x plus alpha into H, भले वो माइनस में हो भले वो प्लस में हो, अल्फा की जगह वैल्यू प्लेस कर दिया जाता है। जैसे E minus one of F x आ जाए तो F of x minus H हो जाता है। ये ई ऑपरेटर का काम होता है बच्चों, जिसके अकॉर्डिंग अपन करते हैं। हम्म? अब कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट्स भी होते हैं जो यहाँ पर आपके काम आते हैं सबसे ज़्यादा। ये वो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं। डेल ऑफ एफ एक्स को कैसे प्लेस करते हो, F of x plus H minus का कितना एफ एक्स करके प्लेस किया जाता है। उल्टा डेल हो मतलब कर वो ही रहे हैं। डेल का मतलब होता है क्या, नीचे वाले में से ऊपर वाले को माइनस करना, जैसे अपन टेबल में से करते थे वैसे ही काम इसके अंदर भी करेंगे, ठीक है। बट बड़े में से हमेशा छोटे वाले को, मतलब नीचे वाले में से हमेशा ऊपर वाले को, बड़ा छोटा नहीं देखना, ऊपर नीचे में से ऊपर वाले को माइनस करना है। जैसे ये होगा तो एफ एक्स में से F of x minus H कर रहे हैं, दिखता वैसा ही हो, बड़े में से छोटे को माइनस कर रहे हैं, बट होता वो नीचे वाले में से ऊपर वाले को माइनस करना है। एक्स मतलब आपकी एक्स प्लस एच मतलब नीचे वाली स्लॉट और एक्स मतलब ऊपर वाला इंटरवल। अब डेल ये वाला ऑपरेटर यूज़ आएगा तो F of x plus H by two minus का एफ ऑफ एक्स माइनस का एच बाई टू यूज़ करेंगे। अगर म्यू और डेल आ जाएगा तो दोनों चीज़ों का सम अपॉन में क्या कर देंगे, टू कर देंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स होते हैं जो बेटा बहुत काम आएंगे। और कुछ आइडेंटिटीज़ होती है जो डायरेक्टली क्वेश्चन में भी अप्लाई की जाती हैं। से पहली आइडेंटिटी है, इनके प्रूफ भी याद रखने हैं और साथ-साथ इनका रिजल्ट भी याद रखना है कि डेल को आप ई के रेस्पेक्ट में कैसे लिखते हो, ये आइडेंटिटीज़ हैं। डेल को लिखते हो बेटा ई माइनस का वन। अब इसका प्रूफ देखो, आपने एल एच एस उठाया और डेल के अंदर एफ एक्स रखा, तो ये डेल ऑफ एफ एक्स कैसे फॉर्मूला है, F of x plus H minus का F x. F of x plus H को क्या लिख सकते हो, देखो ये ई ऑफ एफ एक्स लिख सकते हो, तो ई ऑफ एफ एक्स लिख दिया, माइनस का कितना F x, F x common ले लेना, ई माइनस का वन, एफ एक्स से एफ एक्स का डेल इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये अपन ने पहली आइडेंटिटी प्रूव करी, इसको याद भी रखना कि सीधा del equal to E minus का क्या होता है, वन होता है, ठीक है, याद रहेगा। अब अगले वाले पे आते हैं। नाउ द नेक्स्ट आइडेंटिटी देखना, उल्टा del equal to one minus का ई इनवर्स। अब वही एल एच एस उठाया, एफ एक्स से multiply del of F x क्या होता है, एफ ऑफ एक्स माइनस का F of x minus H होता है। इसको आप क्या लिख सकते हो, E inverse F of x लिख सकते हो। एफ एक्स कॉमन ले लिया, वन माइनस का ई इनवर्स, तो डेल की वैल्यू कितनी हो गई, वन माइनस का कितना हो गया, ई इनवर्स हो गया, ठीक है। थर्ड आपकी आइडेंटिटी है, ये डायरेक्ट याद भी रखनी है बेटा सारी चीज़ें, और इनका प्रूफ भी याद होना चाहिए क्योंकि ये आगे के क्वेश्चंस में भी काम आएंगे। डेल इक्वल टू ई की power one by two minus E की पावर माइनस का वन बाई टू करना है, तो डेल ऑफ एफ एक्स करेंगे तो फॉर्मूला लगाया पहले इसका F of x plus H by two minus का एफ ऑफ एक्स माइनस का कितना एच बाई टू। इसको क्या लिख सकते हो बेटा, ई की power one by two of F x लिख सकते हैं ना, क्योंकि देखो एच के साथ वन बाई टू आ रहा है, इसको माइनस वन बाई टू आ रहा है, तो ई की power minus one by two लिख दिया, सारे एफ एक्स दोबारा काट दिए, आपका रिजल्ट आ गया, ठीक है। फोर्थ वाला देखो, mu equal to one by two E की power one by two plus E की पावर माइनस का वन बाई टू, तो म्यू एफ एक्स किया, दोनों का सम अपॉन टू, फिर वही इसको क्या लिख दोगे, ई की power one by two f x, इसको क्या लिख दोगे, ई की power minus one by two f x, f x से एफ एक्स कट जाएगा, म्यू इक्वल टू वही सेम रिजल्ट आ गया, हेंस प्रूव्ड हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन देखना, इस टाइप के क्वेश्चन कई बार ऐसे आ जाते हैं डायरेक्टली प्रूव्ड एट, ये भी ऐसा आ सकता है प्रूव्ड एट एग्जाम में आपको प्रूव करना पड़ेगा, कोई भी आइडेंटिटी पूछ सकता है चारों में से। अब del equal to E del equal to del E equal to का साइन है ये बीच में है ना, equal to del E equal to del E की पावर वन बाई टू है। तो पहले आपने आर एच एस उठाया ये वाला फंडा और इसको वही पहले की तरह एफ ऑफ एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये अंदर वाले को कैसे करोगे, डेल एफ एक्स को लिखा f of x minus f of x minus h, दोनों को ई ई से मल्टीप्लाई कर दिया, ई से इसको भी कर दिया, ई से इसको भी कर दिया। ई ऑफ एफ एक्स क्या होता है, f of x plus h है ना, और f of x minus h इस पूरे को ध्यान से देखना, इस पूरे को एक्स मान लो थोड़ी देर के लिए, कैपिटल एक्स मान लिया। ई एफ एक्स का क्या होता है, ई एफ एक्स का क्या होता है, एफ ऑफ एक्स प्लस का कितना करते हो, एच करते हो। तो एक्स ये पूरा है तो एक्स माइनस का एच, ये दोनों एच आपस में कट जाएंगे तो ई ऑफ एफ एक्स आ जाएगा। समझ गए, थोड़ी देर के लिए पूरे एक्स माइनस एच को एक्स मान लेना और बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बिहेव करना, ठीक है। अब देखो f of x plus h minus का यहाँ से सिर्फ एफ एक्स बचा और f of x plus h minus का एफ एक्स क्या होता है, डेल ऑफ एफ एक्स होता है, तो डेल एफ एक्स लिख दिया, एफ एक्स से एफ एक्स कैंसिल आउट हो गया, आपका ये रिजल्ट आ गया, ठीक है। तो ई डेल इक्वल टू कितना हो गया, डेल हो गया। हम्म? अब देखो बेटा, अब सेकंड वाले को उठाएंगे, डेल ई को उठाएंगे और उसको आगे वाले के बराबर प्रूव करेंगे। देखना वही डेल ई को उठाया और डेल ई को उठाने के बाद उसको वही एफ एक्स से मल्टीप्लाई किया, डेल ई उठाया उसको एफ एक्स से मल्टीप्लाई किया, वही ई ऑफ एफ एक्स क्या होता है, f of x plus h, इसको कैसे लिखोगे, पूरे को एक्स मान लोगे, f of x plus h minus का क्या कर दिया, एफ ऑफ एक्स, हम्म, कर सकते हैं ना, del of f of x plus h ये इसी फॉर्मेट में होता है। और ये वाली चीज़ क्या है आपके पास, डेल ऑफ एफ एक्स है, एफ एक्स एफ एक्स कट गया, डेल इक्वल टू डेल आ गया, डन। तीसरे वाले को देखो, डेल ई की power one by two of f x है, आपने ई ऑफ एफ एक्स को क्या लिखा, वन बाई टू के साथ f of x plus h by two. अब ये पूरा आपका एक्स हो गया, डेल का काम क्या होता है, एक्स प्लस का h by two minus f of x, ये पूरा आपका एक्स है, माइनस का कितना, एच बाई टू, समझ गए ना, क्योंकि इसको आपने कैपिटल एक्स मान लिया थोड़ी देर के लिए। तो फॉर्मूला क्या होता है, डेल जब होता है तो एक्स प्लस का h by two, f of x minus का कितना, h by two, h by two से एच बाई टू कट गया, ओ सॉरी ये वाला, ये वाला एच बाई टू से ये वाला एच बाई टू आपका कैंसिल आउट हो गया, और ये कैंसिल नहीं होगा बेटा, वो गलत है, कैंसिल नहीं होगा, है ना, ये कैंसिल नहीं होगा, ये है इसके अंदर, मतलब मैंने टिक कर रखा है ऊपर, तो ध्यान से देख लेना। तो ये दोनों तो नहीं कटे और ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, तो ये एच बाई टू और एच बाई टू मिल करके क्या हो गया, एच बाई टू और ये एच बाई टू मिल करके क्या हो गया, एच हो गया, तो इसको एच लिख दिया और ये एफ ऑफ एक्स। अब ये क्या हो जाएगा, डेल ऑफ क्या हो जाएगा, f of x, f x f x cut गया, ये तीसरी वाली चीज़ भी प्रूव हो गई, डन हो जाएगा। ये अपन ने पांचवा प्रूव किया।
इसका रिजल्ट याद नहीं रखना, ये क्वेश्चन की फॉर्मेट में आएगा एग्जाम में, तो उसको क्वेश्चन की तरह सॉल्व करना है। अब उल्टा del equal to E minus one और ये del E minus one del वही इसको उठाया आर एच एस को, उसको एफ एक्स से मल्टीप्लाई, और डेल एफ एक्स क्या करता है, F of X plus H minus का एफ ऑफ एक्स करता है। ई इनवर्स को अंदर इससे भी कर दिया, ई इनवर्स को इससे भी कर दिया, ये ई इनवर्स से कर रखा है, है ना। ये यहाँ दोबारा लिख देता हूँ मैं ई इनवर्स, और ये कितना आपका एफ ऑफ कितना एक्स कर रखा है, ठीक है। सिमिलरली ये ई इनवर्स यहाँ भी कर रखा है, ई इनवर्स, और ये कितना एफ ऑफ एक्स प्लस का एच कर रखा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स प्लस, इस पूरे को एक्स मानोगे थोड़ी देर के लिए कैपिटल एक्स, तो माइनस क्या करता है, एक्स माइनस का एच कर देता है, तो एक्स की वैल्यू ये थी तो एक्स प्लस एच माइनस का एच लिख दिया। और ये क्या होता है, एक्स माइनस एच करता ही है, इस यहाँ पे इस एच से ये वाला एच कैंसिल आउट हो जाएगा, F of X minus F of X minus का एच हो गया। तो इसको क्या लिखते हो आप, डेल ऑफ एफ एक्स, फिर एफ एक्स एफ एक्स कर दिया, आंसर आ गया, done. Now the next question, prove that, prove that del की पावर आर वाई ऑफ के। अब ये वाई ऑफ के का मतलब क्या है, इसका मतलब वही है जैसे एफ ऑफ एक्स होता है। तो आपने पहले आर एच एस उठाया ये, हम्म, ध्यान से देखना, आर एच एस उठाया डेल की power R Y of K plus R. Del को क्या लिख सकते हो, अब वही रिजल्ट सबसे पहला सेकंड नंबर वाला, उल्टा डेल क्या होता है, वन माइनस का ई इनवर्स, उसका फॉर्मूला मैंने कहा था ना, फॉर्मूला याद रखना क्योंकि वो क्वेश्चन में अप्लाई होंगे, मतलब प्रूफ्स। तो डेल की वैल्यू पुट कर दी वन माइनस ई इनवर्स की पावर, ये टोटल कितना आर और Y of K plus R, E inverse को लिख दिया वन अपॉन ई, इसकी पावर आर वाई ऑफ कितना के प्लस आर. अब टेकन एलसीएम, ई माइनस का वन कर देंगे, ई माइनस का वन उसकी पावर आर, और ये अपॉन में ई बचेगा, उसको ई की पावर माइनस आर करके अलग अलग कर दिया, ये ये यहाँ पर आपने उसको अलग अलग कर दिया, ई की पावर ये माइनस का आर और Y of K, Y of K E की पावर माइनस आर आया तो इसको आप क्या कर दोगे, के माइनस का आर कर दोगे, तो ये के प्लस आर तो पहले से ही था, के प्लस आर तो ये पहले से ही था कि के प्लस आर है। इसको मैं बेटा ऊपर कर रहा हूँ, ध्यान से देखना, वेट, हम्म, इसको मैं यहाँ कर देता हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लियर फॉर्मेट में वो चीज़ मेंशन हो जाएगी कि इस वाले को मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। इसका पहले एलसीएम लिया, ई माइनस का वन उसकी पावर आर, और वो जो नीचे ई की पावर आ रहा था उसको ई की पावर माइनस आर करके ऊपर कर दिया, और ये वाई ऑफ कितना है के प्लस का कितना है बच्चा आर है, ठीक है, है ना। अब ई माइनस वन को तो आप लिख दोगे सीधे डेल की पावर कितना आर, ई माइनस वन ये क्या हो जाएगा वाई के प्लस का कितना आर, के प्लस का कितना आर और माइनस का कितना आर कर देंगे, ठीक है। आर से आर कट जाएगा, के प्लस आर के आ गया, और वही अपने को लाना था। इज इट ओके, डन हो जाएगा। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट प्रूफ करना है आपको डेल की power R Y of K, del की power R Y of K minus का आर करना है। हम्म, तो आपने वही एल एच एस को उठाया इस बार, किसी को भी उठा लो कोई फर्क नहीं पड़ता। इस डेल की वैल्यू पुट कर दो, वन माइनस का ई इनवर्स की पावर आर, इसको वही वन अपॉन ई लिख दिया है ई इनवर्स को, एल से मिले ई माइनस वन की पावर आर, ई की पावर आर नीचे अलग अलग कर दी पावर वाई ऑफ के, ई की पावर माइनस आर करके ऊपर चला गया, और ये के प्लस का, अब आप क्या कर दोगे माइनस आर है, यहाँ कुछ नहीं है, है ना, ये वाई ऑफ के था तो माइनस आर है तो के माइनस आर कर दोगे, और ई माइनस वन को क्या लिख दोगे डेल की पावर आर, वो आपने प्लेस कर दिया, आ गया R H S that is equal to कितना R H S. So simple. Evaluate del by E का square F X where H is the interval of differencing. H क्या है आपका इंटरवल ऑफ डिफरेंसिंग है। इंटरवल ऑफ डिफरेंसिंग मतलब एच की टर्म में आंसर देना है। सबसे पहले सीधे डेल को लिखा ई माइनस का वन अपॉन ई और उसका whole square F of X, ठीक है। अब ये कुछ भी नहीं है। फिर आपने वन माइनस का वन अपॉन ई कर दिया, इसका whole square F of X, one minus E inverse अलग कर दिया है ना, और माइनस और ट्वेल्व ऊपर पावर टू है ही सही आपके पास, खोल दिया ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus का टू ए बी और ये एफ एक्स। बेटा एफ एक्स को अंदर भेजा, वन से मल्टीप्लाई एफ एक्स, फिर ई की power minus two F X करूँगा तो F of X minus two H हो जाएगा, फिर ई की power minus one F X करेंगे तो एफ ऑफ एक्स माइनस का एच हो जाएगा। ये होता है method of interval of differencing या मेथड ऑफ डिफरेंसिंग के नाम से है, तो आपको एच की टर्म में इस तरीके से आंसर को प्लेस करना है। Got it? Now the most important question, prove that U naught plus का X U one upon one factorial plus X square upon two factorial U two plus X cube upon three factorial U three equal to E की power X U naught X del U naught X square upon two factorial del square U naught. ये प्रूव करना है आपको। अब ये क्वेश्चन करा हुआ नहीं हो तो एग्जाम में हिलता भी नहीं है, क्योंकि इसके अंदर लेट करना पड़ता है इसी के जैसा कुछ फंक्शन। ये U naught U one U two U three है, तो आपने यू एन एक फंक्शन बना लिया और उसको लिखा ई की पावर एन यू नॉट, ठीक है। अब एक एक करके एन की वैल्यू प्लेस करेंगे zero one two three four. सबसे पहले आपने यू ज़ीरो एन की जगह ज़ीरो प्लेस किया है ना, फिर एक्स मतलब यहाँ पर इसके अंदर ये एल एच एस उठाया है, ये यू नॉट है, फिर ये यू वन है ना, तो ई you not कर दिया, फिर you to है तो ई स्क्वायर you not कर दिया, ऐसे आगे बढ़ता चला जाएगा। You not सब में से कॉमन ले लिया एल एच एस में, ये you not की वैल्यू एन की जगह ज़ीरो, यू एन की वैल्यू एन की जगह वन, ये इस फॉर्मूले में डाला है ना, जो आपने यहाँ पर माना था ना, उसके अंदर एक एक करके एन की वैल्यू को प्लेस करते चले गए, ठीक है। अब you not common ले लिया, one plus X E plus X E का होल स्क्वायर, ये एक्स ई का whole square upon two factorial बन रहा है, बना दिया। इसको क्या लिख सकते हो, ई की पावर एक्स ई लिख सकते हो, लिख दिया। ई को क्या लिख सकते हो, वन प्लस डेल, हम्म, अलग अलग कर लो, ई की पावर एक्स डेल अलग, ई की पावर एक्स अलग, हम्म, और कितना you not. अब ई की पावर एक्स डेल को वापस से ई की पावर एक्स वाला एक्सपेंशन से खोल दिया, one plus X plus X square upon two factorial plus dot dot dot, और you not बाहर, you not को अंदर भेज दो बेटा, जो चाहिए था वो आ जाएगा, that is the R H S. I think ये आ चुका होगा, नहीं आया तो कोई दिक्कत हो तो पूछ लेना डेफिनेटली। ये आपके क्या थे, ऑपरेटर्स थे, इसको बहुत ध्यान से कर लो, ठीक है, ओके। बाकी अपन नेक्स्ट क्लास में लेते हैं।